नायरा कार्तिक से लड़ सकती है नायरा कार्तिक से वो सवाल भी पूछ सकती है जिसकी वजह से वो सालों पहले घर छोड़ कर अपना शहर छोड़ कर गोवा चली आई लेकिन नायरा तब क्या करेगी जब उसके सामने उसका परिवार होगा जब गोईंग का फामिली नायरा से सवाल करेगी कि हमारी क्या गलती थी क्यों तुम हमारे बच्चे को हमसे दूर लेकर चली गई वो भी इतना दूर कि आज तक हमने उसकी एक ज़लग भी नहीं देखी बिचारी नायरा क्या जवाब देगी उन सवालों का उन सवालों भरी निगाहों का जो एक साथ उसे तक हैंगी अब हम आपको ये भी बता देते हैं कि ये खबर आ रही है कि जल्द ही नायरा कर सामना दादी से होगा और सबसे पहरा सवाल जो नायरा से पूछेंगी वो दादी ही पूछेंगी दादी सबसे पहले नायरा से ये पूछींगी कि आखिर सालों पहले हुआ क्या था जो तुमने इतना बड़ा फैसरा लिया उसके बाद जब पूरे राज एक के बाद एक खुलने लगेंगे तब जाकर दादी ये समझेंगी कि नायरा ने जो भी किया वो गलत था क्योंकि उन्हें उनके पर पोते से दूर कर देना नायरा की सबसे बड़ी गलती है उनकी निगाहों में और इसलिए दादी नायरा के सामने घुटने टेकिंगी उससे भीख मांगेंगी अपने पोते की तो दोस्तों हम आपको बता दें कि अपनी खुशियां मांगेंगी दादी जोली फैला कर नायरा से कहेंगी कि हमें हमारे परिवार को हमारी खुशियां दे दो हमारा वारिस दे दो लेकिन नायरा के सामने ये सबसे बड़ी कसौटी होगी इस कसौटी पर नायरा खरी उतरेगी या फिर नहीं ये हम तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि काईरफ को कुर्बान कर देना नायरा की सबसे बड़ी कुर्बानी होगी नायरा अगर कार्टिक को सौप देगी गोईंगा फामिली को तो फिर इस कुर्बानी के बाद वो खुद कैसे जी पाएगी यह सवाल सबसे बड़ा है और क्या यह कुर्बानी कार्टिक नायरा से मांगेगा सबस्क्राइब करें हमारा चानल टॉप नियूज जस्ट रूइ यू और कॉमेंट सेक्शन में आप भी हमें बताइए कि नायरा कार्टिक की इस कहानी में दादी की ये ग्राइन एंट्री जो के काईरफ के लिए होगी वो क्या कहानी को किसी पॉजिटिव मोड पर ले जाएगी या फिर नायरा कार्टिक की लाइफ में और भी ज्यादा ट्रॉबल पैदा कर देगी टॉप नियूज की रिपोर्ट